Hello everyone and welcome back to my channel. उम्मीद है कि आप सभी अच्छे से होंगे और आपकी PREPRATION भी अच्छे से चल रही होगी। मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि time to time important topics पे लेक्चर्स मैं आपके लिए लाता रहूँगा। उसी सीरीज़ का जो आज का हमारा टॉपिक है वो है classification of drainage system of India. यह आपके दो पार्ट्स में मैं आपको बताऊंगा और जितनी भी चीज़ें हैं, जितने रिवर सिस्टम हैं, फिर हिमालयन रिवर्स हैं, पेनिनसुलर रिवर्स हैं, वो सब हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं। तो आपने क्या करना है, जो भी बच्चा पहली बार चैनल पे आया है सब्सक्राइब ज़रूर करे और बेल आइकन को भी दबाए, और आप सपोर्ट करते रहेंगे, मैं आपके लिए इस किस्म की चीज़ें लेके आता रहूँगा। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब जो तीन चार पाँच पहले स्लाइड्स हैं उनसे आपको बहुत सारी चीज़ें कवर हो जाएंगी और जो जिस किस्म का क्वेश्चन आ सकता है उसकी भी अंडरस्टैंडिंग आपको हो जाएगी। डायरेक्ट क्वेश्चन आना बहुत रेयर है। अब, अब आपसे डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, वो मैं आपको साथ-साथ बताते जाऊंगा। अब drainage system का जो पहला क्लासिफिकेशन है वो है on the basis of catchment area. ये तीन डिविजन्स हैं, मेजर रिवर, मीडियम रिवर और माइनर रिवर। मेजर रिवर जिसका कैचमेंट एरिया 20,000 स्क्वायर किलोमीटर से ज़्यादा है, मीडियम रिवर जिसका 2000 से 20,000 है और माइनर रिवर 2000 या उससे कम है। मेजर रिवर हमारे पास 14 है, मीडियम रिवर 49 और माइनर रिवर 58। ये आपसे कोई नहीं पूछेगा। उसके बाद जो सेकंड क्लासिफिकेशन है वो है based on the origin, Himalayan rivers और पेनिनसुलर रिवर्स। हिमालयन रिवर्स जो हमारे पास हैं वो है पेरेनियल रिवर्स। इनके पास पूरा पानी कहाँ से, ग्लेशियर से आता है। पेरेनियल का मतलब है सारा साल इनमें पानी रहता है। इसकी एग्जाम्पल है इंडस, गंगा और ब्रह्मपुत्रा। ठीक है, इनकी ट्रिब्यूटरीज जब हम इनको एक्सप्लेन करके आगे पढ़ेंगे, मैं इनके साथ साथ आपको ट्रिब्यूटरीज भी बताता जाऊंगा। उसके बाद आपका आता है पेनिनसुलर रिवर जो कि नॉन पेरेनियल है। नॉन पेरेनियल मतलब इनके पास सारा साल पानी नहीं रहता है। ठीक है, ये सीजनल होते हैं या साल के कुछ ही हिस्से में इनके पास पानी रहता है। वो है महानदी, गोदावरी, कृष्णा, नर्मदा और तापी। इन सभी की ट्रिब्यूटरीज मैं आपको आगे बताऊंगा। उसके बाद है based on orientation to the sea, कि इनका रास्ता कौन सी तरफ जाता है, क्या बे ऑफ बंगाल की तरफ जाता है या अरेबियन सी की तरफ में जाता है। क्वेश्चन आपको इसी तरह पूछा जाएगा कि चार दरियाओं के नाम बताए जाएंगे और बोले, बोला जाएगा कि बताओ भाई इनमें से कौन-कौन सा रिवर जो है वो ईस्ट फ्लोइंग है या कौन-कौन सा वेस्ट फ्लोइंग है। ठीक, अब बे ऑफ बंगाल आपके ईस्ट में है तो जो भी दरिया इसमें ड्रेन हो जाता है उसको हम कहेंगे ईस्ट फ्लोइंग रिवर, और अरेबियन सी आपका वेस्ट में है तो जो भी दरिया इस वेस्ट में ड्रेन हो जाता है, अरेबियन सी में ड्रेन हो जाता है, उसको हम कहते हैं वेस्ट फ्लोइंग रिवर। तो इस तरह का क्वेश्चन आपको आ सकता है, ऑप्शन देखिए आपको पूछ सकते हैं। ऊपर वाला इंपॉर्टेंट नहीं है, दो टॉ ये इसको छोड़ो। अब यहाँ पे आप आओ, Bay of Bengal drainage, rivers that drain into Bay of Bengal, उनको हम क्या कहते हैं, ईस्ट फ्लोइंग रिवर्स कहते हैं। 77% ड्रेनेज जो है कहाँ जाती है, कहाँ की तरफ ओरिएंटेड है, बे ऑफ बंगाल की तरफ। और rivers that drain into Arabian Sea उनको हम कहते हैं वेस्ट फ्लोइंग रिवर। और सिर्फ 23% ड्रेनेज एरिया जो है वो कहाँ की तरफ ओरिएंटेड है, अरेबियन सी की तरफ। ये क्यों है ये भी हम देखेंगे। अब उससे पहले आप एग्जाम्पल्स देखिए वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स की। गंगा, ब्रह्मपुत्रा, महानदी, गोदावरी, ये आपने याद रखना है। आप नेट पे जाके डायरेक्टली भी लिख सकते हैं ईस्ट फ्लोइंग रिवर्स, वहाँ से जितनी भी चीज़ें निकलेंगी इंपॉर्टेंट पहले के पाँच छः सात आठ उतने आप लिख सकते हैं, जहाँ पे आप डेली उसको एक बार एक बार नज़र मार मार सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन इसी तरह का आ सकता है। डायरेक्ट क्वेश्चन अब आपको पूछें, एसएसबी का जो स्टैंडर्ड है वो चेंज हो गया है, अब आपको डायरेक्ट क्वेश्चन पूछने के बहुत कम चांसेस हैं। फिर ईस्ट फ्लोइंग आपको देखो, सॉरी वेस्ट फ्लोइंग है, इंडस, नर्मदा, तापी, साबरमती, माही, और जितने भी रिवर वेस्टर्न घाट से एसेंड होते हैं, वेस्टर्न घाट्स का दूसरा नाम ही सह्याद्रीज है, वहाँ से जो भी दरिया निकलता है वो अरेबियन सी में ही जाता है, तो वो वाले रिवर्स भी आपके क्या आएंगे, अरेबियन सी ड्रेनेज में ही आएंगे। अब 90% percent water drains into Bay of Bengal, ऐसा क्यों होता है? अब ये जो स्टेटमेंट्स मैं आपको बोलने वाला हूँ ये इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि आपको तीन चार स्टेटमेंट्स दिए होंगे, उनमें से ऐसा हो सकता है कि तीन करेक्ट हैं, एक इनकरेक्ट है, या ऐसा हो सकता है एक करेक्ट है और तीन इनकरेक्ट है, और आपसे पूछा जाएगा कि बताओ which of the following is correct regarding to this या which of the following is incorrect regarding to this, कि क्यों 90% परसेंट वाटर बे ऑफ बंगाल में जाता है। उसका पहला रीजन है the Arabian Sea drainage receive less rainfall. जो दरिया अरेबियन सी में जाते हैं उनको कम बारिश मिलती है, कम बारिश मिलेगी, जैसे राजस्थान है, हरियाणा, पंजाब, इन एरियाज़ में बारिश कम होती है, तो बारिश कम मिलेगी तो दरिया में पानी भी कम ही होगा। दूसरा है कि ईस्ट ड्रेनेज या बे ऑफ बंगाल ड्रेनेज कह लीजिए, इनको जब मानसून आता है इन रिवर्स को तब भी पानी मिलता है, और जब मानसून रिट्रीट हो रहा होता है, वापस जा रहा होता है, तब भी इनको पानी मिलता है। जब मानसून रिट्रीट होके आता है तो वो बे ऑफ बंगाल से मॉइस्चर उठा के फिर जब इंडियन इसमें एरिया में आता है वहाँ दोबारा से बारिश होती है। तो ये जो रिवर्स हैं जो Arabian sorry Bay of Bengal में ड्रेन होते हैं उनको दो टाइम पानी मिलता है, मानसून के आते टाइम भी और मानसून के जाते टाइम भी, इसलिए इनके पास ज़्यादा पानी होता है। उसके बाद जितने भी हिमालयन वाटर्स हैं वो क्या हैं, पेरेनियल हैं, मैंने आपको बताया। और most of the Himalayan rivers जो हिमालयन ओरिजिन के हैं वो कहाँ ड्रेन होते हैं, बे ऑफ बंगाल में, जैसे गंगा, ब्रह्मपुत्रा पेरेनियल भी हैं और ड्रेन कहाँ हो रहे हैं, सारा साल पानी है तो सारा साल वो पानी बे ऑफ बंगाल में जाता रहेगा, एक रीज़न ये भी है। उसके बाद Indian river that flows into Arabian Sea are seasonal और नॉन पेरेनियल। अब जो रिवर्स अरेबियन सी में ड्रेन हो रहे हैं, वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स हैं, वो या तो सीजनल है या नॉन पेरेनियल है। सीजनल मतलब बारिश पड़ी तो पानी आया, नॉन पेरेनियल मतलब सारा साल उनमें पानी नहीं रहता है, एक रीज़न। और उसके अलावा occurrence of more cyclonic rainfall in eastern parts is another reason. आप जानते हैं उड़ीसा में, बंगाल में, बिहार में आप सुनते रहते हैं कि फ्लड आ रहा है, साइक्लोन आ गया, वो वो रीज़न भी है क्योंकि साइक्लोनिक रेनफॉल होता है तो बारिश जितनी आएगी पानी उतना ज़्यादा मिलेगा।
उसके बाद drainage system of India में हमारा सबसे पहला है हिमालयन drainage system और उसके बाद है peninsular drainage system. Himalayan drainage system में तीन सिस्टम है, इंडस सिस्टम, गंगा सिस्टम और ब्रह्मपुत्रा सिस्टम। अब सबसे पहले आप देखिए इंडस सिस्टम, ये वेस्ट फ्लोइंग है, हमने पीछे एग्जाम्पल में देखा। लेंथ बहुत कम चांस है आपसे पूछे, लेकिन फिर भी देख लीजिए। लेंथ है 2880 किलोमीटर, उस ये इसकी टोटल लेंथ है ओरिजिन से एंड तक, और इंडिया में कितनी है 1114 किलोमीटर, ठीक। ये लार्जेस्ट रिवर बेसिन बनाता है वर्ल्ड का। कितना ये एरिया कवर करता है वो आपसे नहीं पूछा जाएगा एग्जाम में, और इंडिया में कितना करता है वो भी आपसे नहीं पूछा जाएगा। इसको सिंधु रिवर भी कहते हैं। ये ओरिजिनेट कहाँ से होता है? ओरिजिनेट होता है बुखारछू तिब्बत में, Kailash mountain range near lake Mansarovar in Tibet, ठीक है। और इसको तिब्बत में कहते हैं सेंगे खम्बब, जिसका मतलब है लॉयंस माउथ। ये फ्लो करता है between Ladakh and Zanskar range, और उसके बाद ये कहाँ चला जाता है? गिलगित बल्तिस्तान पीओके में, और फाइनली उसके बाद पाकिस्तान में जाके अरेबियन सी में ड्रेन हो जाता है। अब इसकी कुछ ट्रिब्यूटरीज हैं, झेलम, चिनाब, रावी, बीस और सतलुज। इस तरह से आप बना सकते हैं याद रखने के लिए अगर आप चाहें तो। अब सबसे पहला अगर हम बात करेंगे झेलम की, झेलम ओरिजिनेट होता है वेरीनाग स्प्रिंग से, ठीक है। वेरीनाग कहाँ है? ये अनंतनाग में है, साउथ कश्मीर में। और उसके बाद ये इस पाकिस्तान में एंटर करने से पहले श्रीनगर से होके जाता है। उसके बाद वुलर लेक जो कि बांडीपोरा में है, और Wular lake largest fresh water lake है, ठीक। और उसके बाद ये फाइनली एंटर करता है पाकिस्तान में। कहाँ पे ये करता है चिनाब को मीट? झंग नाम है उस जगह का जहाँ पे ये मीट करता है चिनाब को। अब इसके दो नाम आपको और याद रखने हैं, एक इसको संस्कृत में वितस्ता कहते हैं और ग्रीक इसको कहते हैं हाइडस्पस। ये दो नाम आपने याद रखने हैं अदर देन झेलम। ये झेलम के ही दो नाम हैं, संस्कृत में वितस्ता और ग्रीक इसको कहते हैं हाइडस्पस, ठीक। टोटल लेंथ इसकी है 724 किलोमीटर। उसके बाद रावी की बात करें तो ओरिजिनेट करता है Kullu hills near Rohtang pass, और ये फ्लो करता है कहाँ? चंबा वैली हिमाचल प्रदेश में, और फाइनली पाकिस्तान में एंटर करता है और ज्वाइन करता है चिनाब को। उसके बाद इसकी लेंथ है 725 किलोमीटर। डैम्स इंपॉर्टेंट हैं, चमेरा डैम चंबा एचपी में, ये कौन से रिवर पे है ये आपको ज़रूर याद रखना है। और रंजीत सागर डैम जे के और पंजाब में है, ये भी इसी रिवर पे है, ठीक है। उसके बाद अगर चिनाब की बात करें तो largest tributary of Indus found by two head streams Chandar और भागा। हिमाचल प्रदेश में इसका नाम, ये बारालाचा पास हिमाचल प्रदेश में है जहां से ये ओरिजिनेट होता है, और हिमाचल में इसका नाम है चंद्रभागा। फिर जब ये जे के में एंटर करता है किश्तवाड़ में, तब इसको चिनाब कहते हैं। चिन का मतलब है प्योर और आब का मतलब है वाटर। प्लेन्स में ये एंटर करता है अखनूर में, और इसकी लेंथ है 1180 किलोमीटर, ठीक है। अब इस पे उसके बाद ये पाकिस्तान में एंटर करता है, फिर अरेबियन सी में ड्रेन हो जाता है।
अब इसके पास, इसके ऊपर तीन इंपॉर्टेंट डैम्स बने हैं, डलहस्ती किश्तवाड़ में, बगलिहार रामबन में और सलाल बना है रियासी में, ठीक। इनकी प्रोडक्शन कितनी है अगर आप चाहें तो नेट से वो लिख सकते हैं, वैसे इंपॉर्टेंट नहीं है बट अगर चाहें तो आप लिख सकते हैं। बीस ओरिजिनेट होता है बीस कुंड नियर रोहतांग पास इन एचपी, फिर पंजाब प्लेन्स में आता है पौंग, एक जगह है जहां पे पौंग डैम बना है, ये सतलुज को मिलता है हरी के अमृतसर में। टोटल लेंथ इसकी है 460 किलोमीटर। अब एक एक्सेप्शन है, अगर ये आता है ओनली ट्रिब्यूटरी ऑफ इंडस जो एंटायरली कहाँ लाई करती है, इंडिया के अंदर ही, तो उसका नाम है बीस। ये फेमस कुल्लू वैली बनाती है और दो इंपॉर्टेंट डैम जो इसके ऊपर बने हैं वो है पांडोह डैम और महाराणा प्रताप सागर डैम। ये दोनों आपने याद रखने हैं। डैम्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ज़रूर याद रखिएगा कि कहाँ पे हैं और किस रिवर के ऊपर बने हैं। फिर अगर सतलुज की बात करें तो सतलुज ओरिजिनेट हुआ है lake Rakas near Mansarovar in Tibet, इसको कहते हैं लंगचन तिब्बत में, और इंडिया में एंटर करता है ये शिपकिला पास से। इसकी टोटल लेंथ 1450 किलोमीटर है और इंडिया में है इसका 1050 किलोमीटर, इतनी लेंथ इसकी इंडिया में है। फिर पंजाब प्लेन्स में एंटर करता है हिमाचल प्रदेश के बाद किस जगह, रूपनगर, और फाइनली पाकिस्तान एंटर करके चिनाब को ज्वाइन करता है। इसके ऊपर दो dam, Bhakra Nangal dam world's highest gravity dam, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना कि ये कौन से रिवर के ऊपर है। उसके बाद दूसरा है नप्ता जरकी, ये इंडिया का मोस्ट एफिशिएंट डैम है, ये भी कहाँ है, हिमाचल प्रदेश में, कौन से रिवर के ऊपर है, सतलुज के ऊपर है, ठीक। अब इंडस वाटर ट्रीटी पाकिस्तान और इंडिया के बीच में साइन हुई है 19 सितंबर 1960 को। इन्हीं रिवर्स का पानी कौन कितना यूज़ कर सकता है, तो उसमें से 20 परसेंट जो टोटल डिस्चार्ज है वाटर का वो इंडिया यूज़ कर सकता है, सिर्फ 20 परसेंट। फिर है पेनिनसुलर drainage system, इसमें दो तरह के रिवर्स हैं, ईस्ट फ्लोइंग और वेस्ट फ्लोइंग। हम पहले करेंगे ईस्ट फ्लोइंग, जिसमें से पहला रिवर आपका आता है Mahanadi, origin from Siwaha in Raipur district Chhattisgarh. उसके बाद ये उड़ीसा में एंटर करता है, जहां world's largest single stream dam Hirakud इसके ऊपर बना है। महानदी रिवर पे हीराकुड डैम बना है। इसके साथ साथ कटक भी किसके ऊपर है, किसके साथ है, महानदी रिवर के साथ है। Forms largest delta in India, अगर आपसे पूछा जाएगा कि इंडिया में सबसे बड़ा डेल्टा किस रिवर का है तो वो है महानदी डेल्टा। लेंथ और कैचमेंट एरिया याद रखने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद गोदावरी, इसको दक्षिण गंगा भी कहते हैं, ओरिजिनेट होता है त्र्यंबकेश्वर माउंटेन रेंज, ये नॉर्दर्न सह्याद्रीज मतलब कि वेस्टर्न घाट्स में है। ये सह्याद्री का दूसरा नाम वेस्टर्न घाट है।
और ये लार्जेस्ट पेनिनसुलर रिवर है, याद रखिएगा लार्जेस्ट पेनिनसुलर रिवर गोदावरी है और सेकंड कृष्णा है। इसकी लेंथ है 1465 किलोमीटर। उसके बाद जो इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं वो है पेन गंगा, इंद्रावती, प्रणीता और मांजरा, ठीक है, ये इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं। ट्रिब्यूटरीज याद रखना इंपॉर्टेंट है, इन पे भी क्वेश्चन आ सकता है। फिर कृष्णा की बात करें तो ये सेकंड लार्जेस्ट पेनिनसुलर रिवर है, ओरिजिनेट होता है महाबलेश्वर पीक, कहाँ पे? ये भी वेस्टर्न घाट में होता है। इसकी लेंथ 1401 किलोमीटर है और इसकी ट्रिब्यूटरीज है कोयना, तुंगभद्रा और भीमा, ये इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं, ठीक है। उसके बाद आपका आता है कावेरी। कावेरी जो है ये ओरिजिनेट होता है Jala Kaveri in Brahmagiri hills in Kodagu district Karnataka, और कावेरी को गंगा ऑफ साउथ भी कहा जाता है। एक और चीज एग्जाम में पूछ नहीं सकते बट इंफॉर्मेशन के लिए, ये best regulated river of India है कि इसके, इसके पास जितनी भी, जितना भी पोटेंशियल है हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी के लिए उसमें से 90 टू 95% जो है वो यूज कर रहे हैं अभी। तो मोस्ट रेगुलेटेड या बेस्ट रेगुलेटेड रिवर कौन सा है? कावेरी है। इसके बाद ये दो स्टेट्स तमिलनाडु और कर्नाटका के बीच में बहुत सालों से कंट्रोवर्सी है, इसके पानी को कितना क्या यूज़ करना है उसके ऊपर, जिसके ऊपर कावेरी ट्रिब्यूनल भी बनाया गया था, ठीक है। अब इसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं वो है कबूनी, भवानी, अमरावती, ये तीन ट्रिब्यूटरीज इसकी हैं, ठीक। Stanley reservoir on which Mettur dam is built, और ये only perennial South Indian river है। वो क्यों है? क्योंकि इसके अपर कोर्स को साउथ में वेस्ट मानसून पानी देता है और लोअर कोर्स को नॉर्थ ईस्ट मानसून पानी देता है, ठीक है। तो ये था आज का जो भी चीज़ें आपको बतानी थी। सेकंड वीडियो में हम इसका जो बाकी रहता है वो कवर करेंगे। आप में से जो भी बच्चा अगर चाह रहा है कि मैं किसी टॉपिक पे वीडियो बनाऊं, आप मुझे वो कमेंट में बताइए, और अगर मुझे लगेगा कि टॉपिक इंपॉर्टेंट है तो मैं उस पर वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। Thank you everyone and have a nice day.